कि वेल्गम टू आनलाइन क्लासेस आनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे जो हमारी मोल भूत हिकाईया है उसके बारे में तो किसमें सबसे पहले आपका आता है यांत्रिक हिकाईया यानि यांत्युदी मैंगे इंगयंकल यूनिट में आपको पढ़ना है इसमें साथ आठ टर्म है IntMary त पहले इसमें आपका आता है कर दरब्यमान होगया वेव हो गया-ट्रड हो गया टींस्ती हो गई पिर उसके बाद आपकी उर्जा हो गई फिर उसके बाद आपका धार हो गया Есть तमाम चीजें आपको mechanical unit के जरिए पढ़नी हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं दर्विमान की, अ गडर्विमान क्या होता है। उसके बारे में आज हम आपको बताएंगे की द्रिमान किया है जैसे कोई बस तो अगर उसको आप फर्च पर रखें वो कुछ न कुछ आयतन घेरेगे यानि उसका कुछ न कुछ अस्थान घेरा हुआ आप देखेंगे यानि कहने का मतलग यह है कि दरब्यमान वो चीज होती है जो कहीं न कहीं वेट से संबंदी यानि भार से संबं करती है कुछ इस प्रकार है कि किसी पदार्थ की वो मात्रा किसी पदार्थ की वो मात्रा जो दरब्य को दिनोड करती है या परदफित करती है उसे हम क्या कहते हैं दरब्यमान कहते हैं लिख लीजिए इसको किसी पदार की वैं मात्रा जो जरब को परदरते करते हैं उसे जरब बिमान कहते हैं यह इसकी परिमासा बनती है इसको यम से परदर्तित किया जाता इसका जो मात्रक होता है कभी-कभी यूनिट्स भी पूछी जाती है जैसे अज्यक्टिव पर पोस्टन में कभी-कभी दरबिमान की जो यूनिट्स है उसके बारे पूछ लिया जाता है तो इसकी जो यूनिट्स बनती है आपकी यूनिट्स आपकी किलोग्राम इसकी जो यूनिट्स बनती है आपकी किलोग्राम में इसको हम मापते हैं यानि इसका जो मापन किया जाता है को किलोग्राम में किया जाता है खेग ना इसमें एक अलो मतलब अलग तर्म जोटा है आपका कभी खभी जैसे इसके बारे पूछ लिया जाता है कि यह सद्स राज़िया यह अधिस राज़िया तो यह क्या है अधिस राजिया इसको बूला जाता यह अपर अधिस राश़्िया कहलाती है यानि इसमें सिर्फ्प मिलेगी यानि सिर्फ और सिर्फ इसका दर्वेमान मिलेगा यानि मात्रा मिलेगी और इसकी कोई दिसा नहीं होती अगर परिभासा इसकी देखी जाए जो सदिस रासियां होती है वो कहीं कहीं परिमार के साथ साथ दिसा को भी परदर्शित करती है लेकिन जो अधिस रासियां होती है उसमें शिर्फ और सिर्फ परिमार्ड होता है जिसा नहीं होती है तो यह कैसी राष होगी अधिष राष के अब हम बात करते हैं नेक्ष्ट कर है कि तो कि बहुत सुने होंगे बेग का नाम बिलाश्टी इसको इंगलेस में बिलाश्टी कहा जाता है उसके बारे में आप सुने होंगे तो आपने एक सूत्र पढ़ा होगा कि बेग बराबर आपका होता है कि विश्थापन पटे समय यह सूत्र आप अगर बेग कहीं देखेंगे तो यह सूत्र या फार्मूला आप जरूर देखेंगे तो समय के साथ याली समय के साथ अगर कोई बस्त विश्थापित हो रही है यानि एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक जा रही है कोई हमारा क्या कहलाता है यानि यह कांग समय में किस्ती बस्त में विश्थापन या आप कह सकते एक अस्थान से दूसरे अस्थान पे जो द कि कांग कि कांग समय में समय में कोई बस कि जितनी दूरी विस्थापित हो रही है उसे हम बेट इसको वी से दिनोट किया जाता है या परदर्शित किया जाता है और कभी कभी इसका मातरक पूछ लेता है तो आप देखें होंगे जो विस्थापन होता है विस्थापन बटे कि जो यह चुकि जो विस्थापन होता है जैसे कोई मान की चलिए बस्थ हो आपके पास है एक अधान से यानि मान की चलिए कोई बस्थ होए अगर इसको दी दूरी इत्ते करना यहां से यहां तखक को विस्थापित करना है तो माझ के लिए अगर इसमें टी समय तो इसकी जो ऑंग्यानाम यूनिक्स बनी ऐसुक्ति विस्थापन है तो दूरी का हम क्या में आपकती है इसमें पीटर में और संधने को तो इसका जो मात्रक हुआ है आपका मीटर पर सेकेंड इसका जो मात्रक हुआ नियाए को मीटर पर सेकेंड कभी-कभी इसकी बीमा आप चुक्कि यहां पर जो दरबेमान है उसको किसी एंगल पर आपके सकते हैं किसी दिशा में विस्थापित करेंगे ना तो कहीं कहीं यह हमारी कैसी राशी है सदीष राशी आप इसको पॉइंट डाल के आप नोट कर लेज़ेगा कभी कभी एक्जाम में पूछ लेता है कि बताइए देग कैसी राशी है या कौन सी राश में आती है सदीष राशी है या आदिष राशी है तो आप हमेशा इसको याद कर ले चुकि मैंने डिफिनिशन तो बता ही दिया आपको कि इसमें कहीं कई परिमार के साथ साथ आपकी दिशा भी है तो जायर सी बात है सदीष राशियों में कहीं कहीं परिमार और दिशा दोनों पाई जाती है तो यह कौन सी राश हो जाएगी आपी सदीस राश ही हो जाएगी ठीक ना कभी-कभी इसके बीमा के बारे में पूछ लेता है तो तो यही देख लिजिए अब तो मैंने आपको बताया वी बराबर मीटर पर सेकंड ठीक ना यह इसका मात्रक मैंने आपको बताया है तो आप देखेंगे जो मीटर होता है उसको यानि दूरी है तो दूरी को हम किसमे यानि नमभाई है या चौडाई जो भी हो उसको हम अगर नमभाई है उसको यह से दिनोट करेंगे और अगर यह समय दिया सेकंड में इसको आप टी से दिनोट करेंगे तो इसकी जो भीमा होई आपके यल्टे माइनस 1 यह को कि जब इसको ऊपर आप लेकर जाएंगे माइनस में हो जाएंगे तो इसको लेकर जाएंगे तो माइनस में हो जाएंगे यह इसकी दिना होगे अब एक्सिलेरेशन की बात करते हैं तोरड लोग कहते हैं कि बेग परिवर्तन की दर को तोरड कहते हैं तो कैसे परिवर्तन होता है हमको उसके बारे में जाना परिवासत बहुत आसान है लेकिन कैसे परिवर्तन होता है आईए हम आपको बताते हैं जैसे मान की चलिए को यह आपके पास बस्त घृएंगि चैनि उसका जो मेट है आपके सकते हैं इसको मान की चैनिये हम 20 मीटर पर सेकेंड की बेग से चलाते हैं इसको यानि एक सेकेंड में वह बीस मीटर थाएक पर इस सेकेंड के इसका जो बेग है घट के 10 मीटर पर सकंड हो जा रहा है यानि एक सिकंड में उद्धस मीटर चल लए एक सिकंड में 10 रोच लए है अर्था कहने का मतलब है कि इसमें परिवर्तन हो रहा है आपका यानि बेग में आपका कहीं कहीं चेंज्ज़ सो रहे हैं यानि अभी आपने पहले जब उचली तो 20 मीटर पर सेकंड यानि एक सेकंड में 20 मीटर चल लई है और जब उच दुबारा चली तो उसका भेग धटके 10 मीटर पर सेकंड हो गया अर्था कहीं न कहीं इसमें acceleration आया यानि कुछ दूरी चली होगी एक मतलब continue speed से उसके बाद क्या हुआ कि उसकी speed डाउन हो गई यानि कहीं कहीं पहले वाली जो speed है दूसरी वाली speed में कुछ न कुछ अंतर कितने का अंतर होई हम देखेंगे अभी तो आप देखेंगे जो acceleration है उसको हम A से denote करते हैं A से denote करते हैं A से इसको denote किया जाता है या परदर से किया जाता है और A बराबर होता है आपका dv upon dt त जैसे मैंने अभी example जो आपको दिया था आप 20 मीटर पर सेकेंड अब दूसरी बातु जब यह चली 10 मीटर पर सेकेंड से चली तो कहीं कहीं आप देखेंगे इसमें परिवर्तन हो रहा है कितने को रहा है आप देख लिए ये 20 माइनस 10 बटे एक यानि एक सेकेंड की बात कर रहा है तो 10 बटे एक बराबर 10 अब देखें यहां इसकी यूनिट की बात होते हैं कि इसके आगे आपकी यूनिट क्या लिखेंगे देखना तो आपने अभी पढ़ा जो बेक की यूनिट है वो मीटर मीटर पर सेकेंड आपने कहा और जो समय होता है यानि समय में जो परिवर्तन हो रहा है आपका जो किस समय है इसको हम हमेशा सेकेंड में लेंगे से कर दो कहने का मारा मतलब की जो यूनिट बनी अ है अब है इसको बार में देखते हैं कि इसकी यूनिट क्या आ रही है तो इसकी जो यूनिट बनी मीटर पर second into second यानि meter पर second ispire खेग ना इसके जो unit बने meter पर second ispire यानि इसके आगे हम लिख सकते हैं meter पर second ispire और कभी-कभी इसके बीमा की बात करता है तो बीमा आप लिख लिजिए पीमा मैंने अभी बताया जो दूरी हम किसमें लेते हैं यान्ते लेते हैं और समय को समय को हम टीस लेते हैं समय को टीस लिया जाता है तो आपने सूत्र पढ़ा तोरण का एक्सेलिडेशन का मीटर पर सेकेंड इस्पायर तो यह बाइट इस्पायर हो जाएगा तो यह ल्टी माइनस और यह भी क्या है अगर रास की मावस सब्सक्राइब की जाए तो यह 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 थेक्ना है तो यह थेक्ट तो हमने दर्विमान पढ़ा लिया वेक पढ़ा लिया तॉरण भी पढ़ लिया अब बात करते हैं फोसकी फोर्स क्या होता है फोर्स हम अपने दैनिक जीवन में हर जगा देखते हैं यानि बलका उपियोग हम हर जगा देखते हैं जैसे कोई बस्त हो है पायान की चलिए कोई बस्त हो है अगर इस्थित या गतिमान उसकी अवस्था में अगर हम परिवर्थन करना चाहें तो हमें पोर्ष की अवसक्ता होगी यानि बल की अवसक्ता होगी अर्फात कहने का मतलब ये है किसी बस तुमें चाहे वो चलायमान हो या इस्थित किसी बाह बल के जरीए यद उसकी इस्थित में हम परिवर्थन करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं बल के उसे हम क्या कहते हैं बल कहते हैं तो इसकी परिवास्था आप लिखनेजिए किसी इस्थित या चलायमान होगी कि मान चलायमान अ बस तुपल इस्थित वाह बल के जरीए या बल के द्वारा आँ कि यादे इस्थित यादे लिखने आवस्था में आवस्था या इस्थित लिशे यादे इस्थित लिख़धित हैं इस्थिति समझ में आ रहा होगा इस्थिति में परिवारतन या जाए तो उसे इसको उपन लिखने जिए अब उसे इसको उसे इसको उस्थिति इसको उसे इसको उस्थिति में जाए कि आप से परदंते करते हैं ठीक और यह परावर होता है आपका इसको आप लीजिए यह इसको बनाते चलिए आप लोगा नोस बनाएंगे तो कभी मार्ण चलिए जब एक्जाम नजदीग होता है तो हम क्या करते हैं कि सौट नोस हमारे पास रहता है तो इसके लिए आपको नोस बनाना बहुत अवस्यक्त तो इसको मिटाना पड़ेगा मैं इसको मिटा रहे हैं आप यव्-ब्रावर में अब इसकी यूनिट्स की बात कि जाए है सित इस्टो इन उनिट्स के आप ने पढ़ा है इसका फार्मूला अब इसमें अभी आपने दर्विमान पढ़ा इसको किलोग्राम में आप एक और एक अभी मैंने बताया कि मीटर पर चेंडि स्वाई में मा तो इसकी जो योनिक्स बनी आपके कि योनिस्त बनी आपके किलोग्राम कि नीटर पर सेटेंड भाउड ठेग ॡश्रिटर यूटि जो यूलिट्स मैं वर ने ने जो जो बल था जो आप बल की जो परिभासा आप देखें हैं उसकी जो खोश की थी वो न्यूटन ने की थी इसका जो मात्रक होता है न्यूटन भी होता है अब हम बात करते हैं बीमा की यहीं देख लिजिए आप इसको आप यहां देखते हैं बीमा क्या होगे दर्ब्रमान को यह हम से परदर्शित करते हैं मीटर को यह से से किन्ड को या समय को ती से तो इसकी जो बीमा हो जाएगी आपकी कि पॉर्ट यह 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 कि माइनस जो जब यह उपर जाएगा जो तेकेंड इस्पायर आपका जब उपर जाएगा तो इसकी घात हमेशा माइनस में होती है यह अगर उपर माइनस है अगर उसको आप इसकी जो वी और यह में आइनस देकंक आगे बात करते हम लोगव देने स्टेट